Hello friends, welcome back to my channel. I hope आप सब अच्छे होंगे। आज आप सबके साथ जो वीडियो शेयर करने वाले हैं उसमें हम अपने फिनिक्स पाम के पौधे के बारे में बातचीत करेंगे कि फिनिक्स पाम के पौधे को किस तरीके से देखभाल करें और किस तरीके से इसको ग्रो किया जाता है। तो आइए फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करते हैं। जो लोग मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन प्रेस कीजिए, जिससे मेरे सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। आइए वीडियो शुरू करते हैं और अपने फिनिक्स पाम के बारे में बात करते हैं। फिनिक्स पाम का प्लांट जो है बहुत ही कम केयर चाहता है, बहुत ही हार्डी प्लांट है और देखने में बहुत ही खूबसूरत लगता है। आप इसको नर्सरी से ला कर के भी लगा सकते हैं और इसे बीज से भी ग्रो किया जा सकता है। जब आप इसे बीज से लगाएंगे तो ये कम से कम महीने भर में ग्रो करेगा और इसमें जब फ्लावर आता है उसके बाद इसमें बीज आते हैं और बीज बनते हैं। तो हमारा प्लांट काफ़ी पुराना है, पाँच छः साल का हो गया है, इसलिए इसमें अब फ्लावर भी आया हुआ। जब ये फ्लावर सूख जाएगा तब इसी से बीज बन जाएगा और इसको हम कलेक्ट कर लें और इससे हम बीज से भी ग्रो कर सकते हैं। और ये प्लांट ऐसा है, इसको आप चाहे इंडोर रख लीजिए या आउटडोर, ये दोनों जगह अच्छी तरीके से चलता है। अगर आपने इसे अंदर रखा हुआ है तो इसे कम पानी देना है और अगर इसे आपने बाहर रखा हुआ है तो इसे आप पर डे पानी दे सकते हैं। वैसे इसे बहुत ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं होती है, लेकिन अगर आपने इसे बाहर रखा हुआ है तो आप इसे पर डे पानी दे सकते हैं। और इस प्लांट को आप जब ला कर के नर्सरी से लगाते हैं तो लगाते समय आप इसकी मिट्टी में कंपोस्ट मिला लीजिए या गोबर की खाद, और अगर आपकी मिट्टी बहुत अधिक चिकनी है तो आप इसमें मिला लीजिए रिवर सैंड। अगर मिट्टी ज़्यादा चिकनी नहीं है तो आप ऐसे ही इसमें मिला लीजिए फर्टिलाइज़र और इस प्लांट को लगा दीजिए। आपका प्लांट बहुत अच्छी तरीके से चलता रहेगा और साल में इसे हम दो बार फर्टिलाइज़र देते हैं। इस प्लांट में जब नई नई पत्तियां आती हैं तो नीचे की पत्तियां सूख जाती हैं, तो हमें उन पत्तियों को कट करते रहना चाहिए क्योंकि वो देखने में बहुत ही ख़राब लगती हैं, इसीलिए हमेशा उन्हें काट कर हमें हटा देना चाहिए। वो ब्राउन ब्राउन सी जो पत्तियां हो जाती हैं उन्हें आप कट करते रहिए और इसे जब आप सर्दी की शुरुआत यानी कि सितंबर में फर्टिलाइज़र दीजिए और उधर जब गर्मी की शुरुआत यानी कि फरवरी के लास्ट में फर्टिलाइज़र दीजिए। बस साल में दो बार फर्टिलाइज़र देते रहिए। फर्टिलाइज़र आप चाहे वर्मी कंपोस्ट दीजिए या गोबर की खाद, दोनों ही इसके लिए अच्छे हैं। आपके पास जो भी उपलब्ध हो आप वो देते रहिए।
और इसे पानी सही से दीजिए। इस तरीके से आप अपने इस पौधे की देखभाल करिए। ये प्लांट सालों साल आपके गार्डन में बना रहेगा और जब ज़्यादा दिनों का प्लांट हो जाता है, तीन चार साल का, तो इसे आप रिपॉट ज़रूर करिए, क्योंकि रूट बाउंड हो जाने के बाद आपके पौधे की ग्रोथ रुक सी जाती है। ये मेरा पौधा जो है पाँच से छः साल पुराना है और मैंने इसे एक बार रिपॉट किया है। अब इसे दोबारा से भी रिपॉट करने की ज़रूरत है। तो जब मैं बरसात का सीज़न आएगा उस टाइम पर इस प्लांट को रिपॉट करूँगी और उसका वीडियो भी मैं आप सबके साथ शेयर करूँगी। मेरा प्लांट आप देखिए कितना हेल्दी है और कितना हरा भरा है। साथ ही इसमें फ्लावर आया है तो इसकी खूबसूरती और भी ज़्यादा बढ़ गई है। अगर आपके यहाँ फिनिक्स पाम का पौधा लगा हुआ है तो जब वो पाँच छः साल पुराना हो जाएगा तभी उसमें ये फ्लावर आएगा और तभी आप उससे बीज इकट्ठे कर सकते हैं, क्योंकि जब ये फ्लावर सूख जाता है उसी के बाद इससे बीज बनते हैं और उन्हीं से हम अपना नया पौधा तैयार कर सकते हैं। जब ज़्यादा सर्दियाँ होने लगती हैं तो ये जो पाम के प्लांट होते हैं इन सभी की ग्रोथ रुक जाती है और ये प्लांट बढ़ना बंद हो जाते हैं। इस टाइम पर इनको किसी भी तरीके का फर्टिलाइज़र नहीं देना चाहिए और इसमें पानी हमेशा चेक करके दीजिए, क्योंकि सर्दियों में इसे हमें ज़्यादा पानी भी नहीं देना है। ज़्यादा पानी से भी ये ख़राब होने का डर रहता है। वैसे ये हार्डी प्लांट है, इनमें किसी भी तरीके के इंसेक्ट वगैरह नहीं लगते हैं, लेकिन अगर कभी कभार कोई बड़ा कीड़ा आ जाता है तो इसकी पत्तियां खा लेता है। बाकी इसमें किसी भी तरीके का कोई कीड़ा वगैरह भी नहीं लगता है। तो ये बहुत ही कम केयर में चलने वाला प्लांट है और बहुत ही खूबसूरत प्लांट है। आप सब लोग भी अपने घर में फिनिक्स पाम लगा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय। हमारा वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।